Hello everyone, welcome to Mahatmaji Educator. मैं अभिषेक सिंह आपको Mahatmaji Educators में वेलकम करता हूं। सो स्टूडेंट आ गए हैं अपने most important video, most important topic के ऊपर, जिसमें बच्चा आप लोगों के ढेरों सारे कमेंट्स आए थे, ढेरों सारे चैट्स आए हैं कि हाँ भैया मेरे को एक ऐसा टाइम टेबल बता दीजिए जिस टाइम को मैं फॉलो करूं अपने अभी से लेकर अपने एग्जाम तक। ठीक है, ढेरों सारे मैसेज आए, ढेरों सारे कमेंट्स आए, तो उसी के लिए जो है हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आ गए हैं कि भाई आपको एक टाइम टेबल देने वाला हूं मैं। <clears throat> ठीक है, मतलब यह कि आज जो है इस वीडियो में आपको मैं एक टाइम टेबल बताऊंगा सेल्फ स्टडी करने का, जिससे कि आप लोग इफेक्टिवली पढ़ाई करके अच्छा स्कोर कर सकते हो, इफेक्टिव स्टडी। ठीक है, चलो तो एकदम जुनून के साथ जो है पढ़ाई करो। कुछ ही समय आपके एग्जाम में अब बाकी है। दिसंबर तो भाई आज 8-9 दिसंबर हो गया, ठीक है, 10 दिन तो खत्म, दिसंबर जनवरी बस यही टाइम ही है आपके पास। फैब में आपका एग्जाम है, ठीक है, डेट शीट आएगा, ठीक है, जो बच्चे देर से देख रहे हैं वो आ चुका होगा, ठीक है। तो अगर जब भी आप यह वीडियो देख रहे हो, चाहे आप आज 10 दिसंबर को देख रहे हो, 9 दिसंबर को देख रहे हो, या 15 या 16 या 17 या 18 या जनवरी में देख रहे हो, फिर भी इस वीडियो को अच्छे से फॉलो कर सकते हो। कैसे? तो देखो भाई क्या करना है आपको, ठीक है, सेल्फ स्टडी करने का बहुत आसान तरीका। देखो मैं अभी आपको आ, क्या लेके चलूंगा, दिसंबर से लेकर फरवरी तक का बताएंगे आपको टाइम टेबल क्या फॉलो करना है, किस तरीके से आपको फॉलो करना है, और मैंने अपने टाइम में क्या टाइम टेबल फॉलो किया था, हम किस तरीके से पढ़ाई किए थे, ये भी आपको बताने वाले हैं। ठीक है, हाउ टू स्कोर 80%, ठीक है, मैंने कैसे 80% स्कोर किया था, मैंने क्या गलती की थी जिससे कि मेरा 90% नहीं गया था, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, तो ये जो 10-15 मिनट का वीडियो है इसको आप अच्छे से पूरे क्लियर करके जाना। ठीक है, तो दिसंबर से फरवरी तक आपके पास टाइम है। ठीक है, अब इसमें जो है अब बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका सिलेबस पूरा कंप्लीट है, ठीक है, जो कि सिर्फ और सिर्फ अब रिवीजन चाह रहे हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि आधा सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं, ठीक है, अभी तक उन्होंने सिलेबस का एस भी नहीं स्टार्ट किया है। ठीक है, तो सभी के लिए यह वीडियो है कि कैसे आप लोग अभी से पढ़ाई करके अच्छा स्कोर कर सकते हो, राइट। तो चलो भाई, तो देखो ध्यान से देखना, ठीक है। अच्छा, मैं थोड़ा सा मेरा चेहरा वहरा अलग अजीब सा आ रहा होगा, चलो कोई नहीं, उसको इग्नोर करो, यहां पे ध्यान देते हैं। ठीक है, तो भाई बोर्ड एग्जाम में अच्छा स्कोर करने के लिए आपको 2-3 चीजों की बहुत जरूरी होती है। दो तीन चीज चीजों दो तीन बातों पे ध्यान देना बहुत ज्यादा जरूरी है। पहला बात कि भाई आपको पढ़ाई क्या करना है, ठीक है। दूसरी बात कि भाई कितने देर पढ़ना है। तो आज हम लोग उसी चीज पे आएंगे कि भाई हमें कितने देर कौन से चैप्टर को, कौन से सब्जेक्ट को पढ़ना है, चैप्टर नहीं कौन से सब्जेक्ट को कितने देर पढ़ना है, ठीक है। तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपका मोस्ट प्रोबेबली पांच सब्जेक्ट है, ठीक है। किन्हीं किन्हीं का एक्स्ट्रा सब्जेक्ट होता है, तो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट पे ज्यादा टाइम आपको नहीं देना है, ठीक है। एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के लिए आप एक्स्ट्रा टाइम निकाल के पढ़ो, एक्स्ट्रा सब्जेक्ट को लेकर हम नहीं चल रहे होंगे, जो आपके मेन पांच सब्जेक्ट है उसको लेकर चल रहे हैं, ठीक है। चाहे आपको वो पांच सब्जेक्ट कोई सा भी हो गया, कोई सा भी, ठीक है। तो पांच सब्जेक्ट हम ले लिए, मान के चलो A B C D E, ये पांच सब्जेक्ट है। क्या है ये? पांच सब्जेक्ट है। अब इस पांच सब्जेक्ट में ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, ये आपके मेन तीन सब्जेक्ट है। और डी और ई क्या है? तो ये आपका इंग्लिश है एंड ई जो है आपका हिंदी है, ठीक है, हिंदी। ये मैं बात कर रहा हूं आर्ट्स वाले बच्चों के लिए भी, कॉमर्स वाले बच्चों के लिए भी, साइंस वाले बच्चों के लिए। हर बच्चों के पास जो है ये दो सब्जेक्ट एक्स्ट्रा होता ही है, और ये जो तीन सब्जेक्ट है ये मेन सब्जेक्ट होता है, चाहे साइंस वाले बच्चों के Physics Chemistry Math हो गया, Physics Chemistry बायो हो गया। आर्ट्स वाले बच्चे हैं तो भाई उनका हो सकता है जियोग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, सिविक्स हो गया, पॉलिटिकल साइंस मतलब पॉलिटिकल साइंस हो गया, या फिर होम साइंस हो गया। तो ये तीन सब्जेक्ट मेन होते हैं उनके, ठीक है। तो ये आपके मेन सब्जेक्ट है, this is your main subject, main subject. अब देखना, मैं सभी को अलग-अलग बात दिया हूं, ठीक है। पहला दो केसेस में हम लोग चलेंगे। पहला केस हुआ कि कोई बच्चा कहीं अलग ऑफलाइन क्लास कर रहा है या फिर कोई अलग ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में क्लास कर रहा है, चाहे वो कोई सा भी ऑनलाइन हो, चाहे वो भाई आपका पीडब्ल्यू हो, चाहे वो आपका मीन्स अनअकैडमी हो, चाहे वो आपका कोई भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो, ठीक है, कोई भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो हमारा प्लेटफॉर्म हो, ठीक है, हमारा नहीं, हम अपने वाले में बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, मतलब कि कोई भी अदर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो, ठीक है, चाहे वो आपका आ, कुछ भी हो, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होना चाहिए, ठीक है। तो उन बच्चों के मैं बात कर रहा हूं पहले, सबसे पहले केस वन में। तो अगर ये ऐसे सब्जेक्ट है, इंग्लिश हिंदी आपका कंपलसरी है, मेन तीन सब्जेक्ट है, तो इसमें जो आपके मेन सब्जेक्ट है ना, इसमें हर सब्जेक्ट में आपको कितने टाइम देने हैं, तो 1.5 आवर्स देने हैं। 1.5 आवर्स यहां, 1.5 आवर्स यहां, ठीक है, 1.5 आवर्स यहां, and days English and Hindi में 30 मिनट, ठीक है, थर्टी मिनट, बस तीस मिनट ही भाई, तीस मिनट, और तीस मिनट से एक मिनट भी कम मत देना, ठीक है। पूरा तीस मिनट अगर दे रहे हो तो एकदम मन लगा कर देना, क्योंकि भाई ये भी आपके अगर ये तीनों सौ सौ नंबर के हैं तो यह दोनों भी सौ सौ नंबर का ही है, ठीक है। इसमें क्या है कि भाई थोड़ा सा पढ़ के हम लोग ज्यादा स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि नहीं तीस मिनट में नहीं हो रहा है तो आप इसको एक एक घंटा भी ले जा सकते हो, ठीक है, क्योंकि अगर ये तीनों सौ है तो यह भी आपका सौ नंबर का ही है, तो इसको तुम छांट नहीं सकते हो, ठीक है। तो ऐसे आप टाइम बांट लो, ठीक है। अब मैं तो नहीं जान रहा कि आपका क्या टाइमिंग है ऑनलाइन क्लास का, ऑफलाइन क्लास का क्या टाइमिंग है, तो इसलिए मैंने आपको इस तरीके से बता दिया, ठीक है। अब अगर मान लो, ठीक है, मेरे को पता है कि आपका टाइमिंग क्या है, तो आप लोग क्या करो कि ये जो डेढ़ डेढ़ घंटे हैं ना, इसको तुम कभी भी दिन में निकाल लो और बीच में पंद्रह पंद्रह मिनट का गैप रखना, या फिर हो सकता है कि आप लगातार नहीं करो, एक सब्जेक्ट सुबह में करो, दो सब्जेक्ट दोपहर में करो, बीच में लेकिन पंद्रह मिनट का गैप होना चाहिए, ठीक है। एंड दिस दो सब्जेक्ट, ये जो दो सब्जेक्ट है इसको सोने के समय करना है। कब करना है भाई? इसको सोने के समय करना है, सोने के समय, ठीक है। इसको आपको सोने के समय करना है और इसको आप अपने मन से किसी भी समय करो, आप अपने मन से, ठीक है, आप अपने मन से किसी भी समय करो, ठीक है। बस पंद्रह मिनट का गैप रखना, but take fifteen minute rest, पंद्रह मिनट रेस्ट करना, ठीक है। अब इस पंद्रह मिनट के गैप में हर सब्जेक्ट में जो पंद्रह मिनट का गैप रखोगे, इस पंद्रह मिनट के गैप में आपको अपने मोबाइल फोन को, ठीक है, अपने मोबाइल फोन को दूर रखना है। बल्कि ये जो पढ़ाई का टाइमिंग है इसमें अपने मोबाइल फोन को भाई स्विच ऑफ करके, ठीक है, ये भी नहीं कि भाई स्विच ऑन है किसी के पास दे दिए, स्विच ऑफ करके अपने मम्मी के पास, अपने पापा के पास, अपने भैया के पास जाकर रख दो, ठीक है। और मैंने भी अपने टाइम में यही किया था, ठीक है। जब मैं ट्वेल्थ में था और एग्जाम के दो महीना पहले मैंने भी यही काम किया था कि हाँ भाई मेरा जो मोबाइल है वो जो है रखा हुआ है कहीं और और मैं कहीं और पढ़ाई कर रहा हूं, ठीक है। तो आपको ऐसा करना पड़ेगा, ठीक है। और इस पंद्रह मिनट के रेस्ट में या तो आप कुछ खा लो, और ज्यादा हेवी मत खाना, ठीक है, कुछ खा लो, पानी पी लो, कुछ जूस पी लो, कॉफी पी लो, चाय पी लो, कुछ भी आप अपने मर्जी से, ठीक है। या फिर कुछ खा लो, चावल वावल से दूर रहो, ठीक है, चावल से दूर रहना क्योंकि चावल में नशीली पदार्थ होती है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि पूरा कोच लेते हैं चावल पेट में, अरे यार चावल से दूर रहना, चावल में नशीली पदार्थ होती है, नींद लगेगा, ठीक है, मत खाना चावल।
एग्जाम तक ज्यादा प्रेफर करो कि हाँ भाई हम रोटी खा रहे हैं, फास्ट फूड भी नहीं खा रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे आप करो, ठीक। पंद्रह मिनट के गैप में आप या तो कुछ एक्सरसाइज करो, कुछ डांस करो, टीवी देख लो, मोबाइल मत देखना, ठीक है। चलो, तो ये रहा जिसका कि टाइम टेबल हमें नहीं पता। अब हम उन बच्चों पे चल रहे हैं जिसका टाइम टेबल मेरे को पता है। तो पांच सब्जेक्ट अभी भी है मेरे पास, ठीक है, A B C D E, पांच सब्जेक्ट अभी भी है। अब मैं उन बच्चों पे चल रहा हूं जो कि हमारे ऐप के थ्रू पढ़ाई कर रहे हैं, Mahatmaji Educator ऐप पे कोर्स ले रखे हैं और वह पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। मैं उन बच्चों पे चल रहा हूं जो कि अब हमारे बच्चे हैं, मतलब कि जो कि बच्चे हमारे Mahatmaji Educator ऐप पे पढ़ाई कर रहे हैं, ऐप पे कोर्स ले रखा है उन्होंने, ठीक है, और अपना सभी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, ऑल सब्जेक्ट, साइंस का ऑल सब्जेक्ट, ठीक है। और या फिर या फिर यूट्यूब पे हमारे ही चैनल पे वो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, तो उन बच्चों के लिए मैं अब बात करता हूं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो दोनों सब्जेक्ट है, ये तो आपका इंग्लिश एंड हिंदी है, ठीक है, इसमें तो सेम रहेगा आपका, इसमें तो सेम रहेगा थर्टी मिनट, ये भी आपका थर्टी मिनट, तो थर्टी मिनट और थर्टी मिनट ये दोनों जो है सोने के समय होगा, सोने के समय, ठीक है, ये दोनों आपके सोने के समय ही पढ़ना है, ठीक है। सो, सोने से पहले आप इन दोनों को कंप्लीट करके रखो, ठीक है, इन दोनों को पढ़ो, और उस बीच में आपका मोबाइल नहीं होना चाहिए। और कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो भी हम आपको बताएंगे लास्ट में, अब बने रहिए, ठीक है। ये जो तीन सब्जेक्ट है, मेरे बच्चे हैं तो भाई साइंस के ही बच्चे होंगे, ठीक है, तो हो सकता है ये फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, ये हो सकता है आपका मैथ्स या बायो हो। तो वो बच्चे क्या करेंगे, इस वाले सब्जेक्ट को डेढ़ घंटा यह भी देगा, यह भी इस सब्जेक्ट को डेढ़ घंटा देगा, ठीक है, लेकिन इस वाले सब्जेक्ट को एक घंटा देगा, ठीक है। मेरे बच्चे जो मेरे से पढ़ रहे हैं, क्योंकि भाई मैथ्स और बायो आसान है, ठीक है, हमारे जो बच्चे हैं, हमारे जो स्टूडेंट है, ठीक है, तो ये डेढ़ डेढ़ घंटे देंगे। अब वो टाइम टेबल क्या फॉलोइंग करेंगे ये चीज मैं यहाँ पे बताऊं, क्योंकि भाई हम पढ़ा रहे हैं तो मेरा तो टाइमिंग पता है ना कि हाँ भाई इतने बजे से इतने बजे तक क्लास है, तो यहाँ पे टाइम टेबल आप क्या फॉलो करोगे वो मैं बताता हूँ। सेल्फ स्टडी का, सेल्फ स्टडी का, सेल्फ स्टडी का, ठीक है, तो सेल्फ स्टडी का जो टाइम टेबल फॉलो करना है, ये जो मैथ्स है या बायो है, एक्स्ट्रा सब्जेक्ट मैं नहीं ले रहा, एक्स्ट्रा सब्जेक्ट का आप खुद से निकालो टाइम, एक्स्ट्रा टाइम में मत पढ़ो, ठीक है, एक्स्ट्रा सब्जेक्ट मत पढ़ो, या पढ़ना है तो खुद से टाइम निकालो। देखो तो ये जो है मैथ्स हो गया या बायो हो गया, Maths या बायो को मॉर्निंग में सेवन टू एट रखो। मैंने सुबह पांच बजे से चार बजे से क्यों नहीं किया? ऐसे बच्चे हैं जो कि सुबह पांच बजे चार बजे उठ के पढ़ाई करते हैं, लेकिन मैंने क्यों नहीं किया? क्योंकि ठंड का समय है और नींद नहीं खुलता, मेरा खुद का नहीं खुलता, तो मैं आपसे कैसे एक्सेप्टेशंस रखूं कि हाँ भाई आप उठ के पढ़ाई करोगे, नहीं कर सकता ना। तो डेट्स वाई बच्चा सात से आठ आप मॉर्निंग में पढ़ो, एक घंटा, फिर आपको कुछ नहीं करना है, ऑनलाइन क्लास जो मेरा है वो कर लोगे, ठीक है। उसके बाद आपका टाइमिंग सुबह दोपहर में शुरू होगा, Physics और Chemistry ये आपका दोपहर में शुरू होगा। आपको जो भी पहले रख पढ़ने पढ़ना है, पहले Physics पढ़ो या Chemistry पढ़ो, कुछ भी पढ़ सकते हो। तो Physics में आपको दोपहर में, ठीक है, दोपहर में एक बजे से स्टार्ट कर दो, ठीक है, दोपहर एक बजे, one P M, one P M to two thirty P M, ठीक है। और ये वाले को भाई पंद्रह मिनट का गैप मैंने बोला, टू फोर्टी फाइव टू चार बज के पंद्रह मिनट तक, ठीक है। बीच में पंद्रह मिनट का गैप है, पंद्रह मिनट के गैप में मोबाइल यूज नहीं करना है, हम लोग दूसरा एक्टिविटी करेंगे, डांस कर लो, गाना गा लो, ठीक है, बट खुद से करो। इस बीच में आपको मोबाइल नहीं छूना, इस बीच में आपको थोड़ा सा भी मोबाइल नहीं लेना है। अब बात समझो मेरी, अब इसमें पढ़ेंगे क्या, पढ़ाई क्या करेंगे, ये टाइम टेबल तो आप फॉलो कर लोगे, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। सोने के समय, सोने के समय कहने का मतलब दस बजे से लेकर दस बजे से लेकर ग्यारह बज के तीस मिनट के बीच में आपको ये करना है, ठीक है। और साढ़े ग्यारह तक आपको पढ़ना है, बारह बजे आपको सो ही जाना है, बारह बजे आपको एट एनी कॉस्ट, बाबू सोना कुछ भी हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कुछ भी हो आपके पास, लेकिन बाबू सोना मोना टोना सबको good night, bye, sweet dream, love you सब बोलकर सो जाना है। कब? बारह बजे, एट एनी कॉस्ट सो ही जाना है, ठीक है, एट एनी कॉस्ट आपको बारह बजे सो ही जाना है और सुबह फिर से छह बजे उठ जाना है, क्योंकि भाई सोना भी बहुत ज्यादा जरूरी है आपको इन समय में, ठीक है। तो ये रहा। अब पढ़ाई क्या करना है, पढ़ाई क्या करना है, तो देखो जो मैंने अपने लास्ट दो महीने में पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, सेल्फ स्टडी। आप क्या कर रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, ठीक है। तो सेल्फ स्टडी में जो लास्ट का जो समय होता है ना, उसमें आप लोग किताब, नोट्स ये सब नहीं पढ़ सकते हो, ये सब नहीं पढ़ना है, ठीक है। अगर इन सब को पढ़ने जाओगे तो फंस जाओगे। आपको क्या पढ़ाई करना है वो ध्यान दो। आपको बच्चा जो पढ़ाई करना है वो है क्वेश्चन, क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन पे फोकस करना है, क्वेश्चन के थ्रू जो है ना आप पूरा कंप्लीट करोगे। क्वेश्चन पे फोकस करना है। जैसे अगर मैं कोई मेरे पास मान के चलो, अभी तो ये डायरी है, ठीक है, मान के चलो मेरे पास ये मेरा क्वेश्चन बैंक है, कोई भी पब्लिकेशन का क्वेश्चन बैंक है मेरे पास, ठीक है, या कुछ भी है मेरे पास, ठीक है, ईयर वाइज है, चैप्टर वाइज है, कुछ भी है, ठीक है, तो कोई सा भी क्वेश्चन बैंक हो गया, गेस पेपर हो गया, उसको मैंने उठाया और उसके क्वेश्चन को करूंगा। उस क्वेश्चन करते समय आपको बहुत सारी डिफिकल्टीज आएंगी, बहुत सारे क्वेश्चन में आप फंसोगे, लेकिन फंसोगे तो यह नहीं कि मोबाइल उठाए गूगल पे सर्च किए, नहीं, मोबाइल का कतई यूज नहीं करना है, ना ही आपको गूगल का यूज करना है, मोबाइल का यूज नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ यूज करना है। ये गांठ बांध लो, अगर आपको अच्छा नंबर चाहिए तो यूज ओनली बुक, ठीक है, यूज ओनली बुक। ये जो पांच, साढ़े पांच या छह घंटा है सेल्फ स्टडी का, इसमें आप अपने किताबों को ही टाइम दोगे, आप अपने किताबों से ही सहायता लोगे। आपको कोई भी क्वेश्चन फंसता है किताब में ही सर्च करोगे, ठीक है, चाहे आप नोट्स में सर्च करो, नोट्स भी मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखा है, उसमें सर्च करो या कहीं पे भी सर्च करो, लेकिन गूगल, मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर कतई यूज नहीं करना है, ठीक है, बस इतना ही बोलूंगा। तो क्वेश्चन करो, ये नहीं कि भाई नोट्स खोल लिए नोट्स याद करें, नहीं, नोट्स याद नहीं करना, क्वेश्चन करना है। और क्वेश्चन लिख लिख के करो। ये क्वेश्चन कैसे करोगे, लिख लिख के करो, लिख लिख के करो, करके देखो, एक वीक वन वीक करके देखो, देखो कितना मजा आएगा। और हर दिन का एक टारगेट बनाओ, ठीक है। और साथ में हमारी भी जो एक शॉर्ट वीडियो, एक एक मिनट की वीडियो आ रही होगी हर सब्जेक्ट पे, ठीक है, डेली, जिसमें मैं आपको टारगेट दूंगा, डेली आपको एक टारगेट दूंगा कि हाँ भाई आज आपको इतना कंप्लीट करना है, आज आपको इतना कंप्लीट करना है। दस दिसंबर से यह वीडियो आना शुरू हो जाएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को आप प्यार दीजिए, अपना आशीर्वाद दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। साथ में जो है नीचे कमेंट बॉक्स में अपना हाजिरी लगाइए कि हाँ भैया समझ आ गया, I can do it, I can score ninety percent, I can score eighty percent, जोड़ लगा दो भाई, कमेंट बॉक्स में भर दो, ठीक है। मिलते हैं हम लोग। बहुत बच्चे कमेंट नहीं करते, ऐसे ही भाग जाते यार, कमेंट करके जाओ, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।